नमस्कार दोस्तों कैसे हो आज हम आपके लिकर आया है सिंडीकेट बैंक में निकलोए भरती के बारे में सिंडीकेट बैंक के द्वारा भरती जाय रही गई है और इस पोस्ट को यदि आपको अपलाई करना है तो ये वीडियो अंतक ज़रूर देखेगा इस वीडियो में हम आपको पूरी जान करें बताएंगे कि आप किस तरीके से इस पोस्ट को अपलाई कर सकते हो और जौब पास सकते हो जो की सिंदिकेट बैंक में हो रही है तो दोस्तों ये जो भरती है बड़े पैमाने पे हो रही है सीनियर मैनेजर, मैनेजर, लॉग, मैनेजर, आयस आउडिट, मैनेजर सीक्यूर्टी ओफिसर तथा इसे बहुत से पोस्ट के लिए हो रही है एजुकेशन, कॉलिफिकेशन इस पोस्ट को अपलाई करने के लापको मिनिममम डिग्री पास होना ज़रूरी है MBA, CA, ICWA पास उमिदवार भी इस पोस्ट को अपलाई कर सकते है नैशलिटे आपकी इंडियन होनी ज़रूरी है maximum age limit यहाँ पर जो बता गया है वो है 35 साल यहने अधिक्तम 25 से 35 साल के उमिदवार इस पोस्ट को अपलाई कर सकेंगे और उनका application निशिव कर सकेंगे age laxation as per rules है तो organization के rules के आधार पर आपका age laxation यहाँ पर होना ज़रूरी है selection जो है आपका general अथा OPC category candidates जो है online written examination तथा interview के द्वारा होगा यहाँ पर आप देख सकते है online written examination और interview आपकी ली जाएगी application fee आपको यहाँ पर pay करनी है जो कि general और OPC category candidates के लिए 600 रुपए है और all other category candidates तथा female category candidates के लिए 100 रुपए application fee रखी गई है started apply करने के लिए 29 मार्च 2019 और 29 मार्च से अधिक्तम आप 18 April तक इस post को apply कर सकते हो और आपका application निशित कर सकते हो 18 April के बाद आपका आवेदन स्विकारा नहीं जाएगा तो जो भी अमर रूम में द्वार इस post को apply करना चाहते है बहुत से post के लिए भरती हो रही है प्रती माहा जौब लोकेशन आल ओवर इंडिया है तो भारत बर्स उमिद्वार इस post को apply कर सकते है और जौब पास सकते है जो की syndicate bank में हो रही है अब हम देखेंगे pdf में क्या जनकरी मिल रही है तो यहापर आप देख सकते हो यह pdf जो है bank के द्वारा जारी किया गया है कुल 139 post की vacancy है senior manager, manager risk management, manager law, manager ice audit, security officer ऐसे post के लिए आप पर भरती हो रही है वेतन आपको सालाना जो है 9.75 lakhs याने 9 lakhs के आसपस आपको सालाना वेतन मिल जाएगा और 12 lakhs तक mmgs3 scale के जो candidate से उनके लिए मिल जाएगा मिनीमम तीन साल का experience आपके पास होना ज़रूरी है तो जो भी हमर रूमेदवार apply करना चाहते है उन्होंने graduate या post graduate पास होना ज़रूरी है इन required education qualification के साथ और साथ-साथ उनके बास 2-3 साल का experience होना ज़रूरी है एज relaxation यहां पर applicable है पास से तीन साल का एज relaxation है ऐसे एस्टे category candidates के लिए पास साल ओवी से एक्जामिनेशन आपके लिए जाएगी तो जल सच लाविदन करकर आपका application निश्चित करें आशा करते हैं दोस्तों वीडियो आपके पसंद आई होगे यह वीडियो आपको पसंद आई है तो लाइक करें आपके दोस्तों के साथ भी शेयर करें हम आपके साथ मिलेंगे ऐसी किसी और वीडियो में इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद